आप सभी को मेरा प्रणाम, Herbal Remedies in Nature Stages रमाप का सागत है, मित्रो आज हम एक ऐसे प्लांट की चर्चा करेंगे जो हमारे नर्वस सिस्टम और डाइजेस्टु सिस्टम दोनों को हील करने का कारेक कर रहा है, दोनों को हील करता है, मित्रो गर्मियों का मोसम है, इन डाइजेशन की समस्या, हैड़क की समस्या, चक्कराने की समस्या, वोमिटिंग की समस्या, और सर में होने वाले दर्द की समस्या बहुत ज्यादा है, और गर्मियों में हीट स्ट्रोक की समस्या बहुत ज्यादा हो जाती है, फिंटनेस भी हो जाती है, मुर्चा जिसको कहत नीकाला हुआ राईजॉम यह प्लांट है और इसका राईजॉम को हम उपियोग में लाते हैं साथियों आयुरवेद के अंदर इस प्लांट का डारेक्ट इपयोग नहीं बताया गया है आपको सोधन करना चाहिए कारण क्या है कि इसके अंदर इस प्लांट के राइजॉम के अंदर बीटा एशा रोन नाम का एक कमपाउंड पाया जाता है जो कि ज्यादा मात्रा में लेने से और लंबे समय तक लेने से कारसिनोजन का कैरे करता है तो उसको हमें सोधन की मा करना चाहिए सोधन एक बहुत ही इंपोर्टेंट फिरक्रिया है आयरवेद के अंदर जिसमें हम किसी भी ड्रग की पोटेंसी को बढ़ाने का कारे करते हैं और उसके इंडक्स को बढ़ाते हैं ताकि वो ड्रग सेफटी लिमिट्स में उसका टी लेवल बढ़ जाए और उसकी सेफटी का लेवल बढ़ जाता है वित्रो इसके सोधन करने के लिए आप क्या करेंगे इसके राइजूम को साफ कर लीजिए और गोमुत्र में उसको भिगो दीजिए आप 24 गंटे के बाद हमें साथ दिन तक गोमुत्र को बदलना है और साथ दिन बाद आप इसको फिर से करके पाउडर बना लीजिए फिर आप इसको उपयोग में ला सकते हैं बीटा एसा रोन इस सोधन के माध्यम से रिमूव हो जाता है और इसको लेना बहुत सेफ हो जाता है साथियों क्या कर सकते हैं इसका दो से तीन ग्राम टुकड़ा लेकर आप डिकोक्शन बनाकर या द इंडिजेशन की समस्चा है फ्लेटूलेंस की समस्चा है अफारा पेट में आ जाता है पेट में कीडो की समस्चा है अलसर की समस्चा है किसी भी परकार का मेटाबोलिक डिसॉडर है उन सब को दूर करने का कारे करता है अन्वांटिट पेट में खिचाव हो रहा है किसी सू करता है मित्रों होर्मोनल ले पे इसकी एक्टिविटी होती है आप इसका डिकोक्षन बना कर दिन में दू बार सेवन कर सकते हैं दो से तीन ग्राम परियापत होता है और उससे ज़्याधा मात्रा में अगर एक साथ आप लेते हैं तो वह को सकता है मित्रों की इस प्लांट का प्रप्योग हम कफ वात तीनों को रेमीडियेट करने के लिए करते हैं तीनों के डिसॉडर्स को बैलेंस करने का करे करता है त्री दोसनासक होता है साथ यह अगर respiratory system से संबंदित problem है bronchitis है या asthma है या सवांस लेने में संबंदित disorders है तो यही जैसे छोटे बच्चे को congestion हो गया है सांस लेने में दिक्कत आती है कफ निकल नहीं पा रहा है तो अगर इसकी मात्रा हम देते हैं तो vomiting के माध्यम से कफ को भी बाहर निकाल देता है कई बार poison अगर administration कर लिया है या toxins शरीर के अंदर इकटे हो गए हैं उनको निकालने के लिए तीन से चार ग्राम इसकी मात्रा दे देते हैं और इससे vomiting आ जाती है और vomiting के माध्यम से शरीर के अंदर जो toxins होते हैं वो रिमूव हो जाते हैं लिवर डिटोक्स का ये कारे करता है तो आपने इसमें देखा कि लिवर डिटोक्स करते हुए शरीर के टोक्स को बाहर निकालने का करे करता है natural antidote का करे करता है लंग्स के अंदर जैमें हुए कफ को बाहर निकालने का करे करता है ज्यादा मात्रा में लेने से vomiting को ये इंड्यूस करता है उल्टी को ये लाता है digestive disorders को दूर करने का करे करता है मित्रो अगर headache हो गया हो या धूप लगने से brain stroke की समस्चा हो गई हो या vomiting लगातार आ रही हो तो आप देखेंगे कि आप इसकी कम मात्रा में लेकर इसका आप सर्वत बना दीजे और उसमें सहद मिला कर सेवन करा दीजे थोड़ा साथ सूधित राइजोम आपको लेना है मित्रो अगर headache से संब्दी disorders हैं तो आप इसके चून लेकर और उसको सर्वत बना कर पीना चाहिए आप सकता अनुसार उसमें आप सहद भी मिला सकते हैं तो गर्मी के कारण लू लगने के कारण vomiting हो रही है या headache की समस्चा हो रही है इसनदे माइभ शसके ह lies मैरा उस si ने करता है मैं है भी बताया कि ज़्यादा मात्रा में लेने से यह वह मेटिंग को करता है और लिमिटिज इन्फ्लामेशन के लिए इरिटेशन के लिए फंगल बैक्टीरियल माइक्रोबियल वाईरल सबी प्रकार के इन्फेक्चन को हील करने के लिए किया जाता है Weneral disease हो, मैं आप इसका paste बना कर लगा सकते हैं साथ ही इसके rhizome का decoction बना कर 7 कर सकते हैं मित्रो मैं जहां भी rhizome या powder का उपयोग आपको बता रहा हूँ तो इसका मतलब ये है कि आपको सोधित ही उपयोग में लाना है हैं सोधित की गुनवत्ता सोधित की पोटेंसी सोधित की तिर medidas ज्यादा होता हैalyst Bay आप इसको आशानी से गंलों में लगा सकते हैं आप इसका घरों में लगा शकते हैं इन्हीं राइजोम के माध्याम से इसका propagation हो जाता है अपि यहां करके बरसात के मौसम में गमलम लगा दीजिए धीर दीरे ये बढ़ जाता है और इसमें एक्स्ट्रा रूट्स भी डवलप हो जाती है इनके माध्यम से भी बाद में यह सेप्रेट टूबर्स डवलप से डवलप हो जाता है इस परकार से इसको आप बुखार के लिए डायरिय क्रीया डिसेंट्री के लिए माइग्रेंл के लिए और नूरो मॉस्टीलर प्रॉब्लम्स के लिए उपयोग मिला सकते हैं साथ हिजिए हो उपियोग होर्मॉनल लेवल पे ड्योलेट करने का का रए करता है सद्धिक लसा है या एसी समझ्याओं को बीठीक करने में इसका विशेस उप्योग आता है आप इसको digestive disorders को ठीक करने के लिए respiratory problems को ठीक करने के लिए hormonal imbalance को ठीक करने के लिए Euromuscular associated problems को ठीक करने के लिए सबी पिरकार से आप इप्योग में ला सकते हैं वित्रों क्योंकि यह rhizome है और इसकी properties soil से heavy metals को extract करने की होती है थ्रापेटिक बैटर थ्रापेटिक benefits के लिए आप इसको organically cultivate कीजिए organically produce होता है उसका TI value ज्यादा होता है safety limits safety value उसकी ज्यादा होती है biodiesel plant भी इस plant को कहा गया है आज कल biodiesel की form में biodiesel extract करने के लिए इसको हम काफी research कर रहे हैं antifungal antibacterial antiviral antimicrobial potency is plant की है nervous system हमारा muscular system digestive system respiratory system endocrine system सभी पर इसके activity देखी जाती है बहुत ही safe है organically cultivated अगर है तो थ्रापेटिक benefits जादा होते हैं repeatedly मैं यह जरूर कहूंगा यह जानकर ही आप जरूर शेयर कीजिए चैनल को subscribe कर लिजे और सुबह आने वाली शाड़े शे बजी की जो वीडियो होती है उसमें आप अपने comments भी कर सकते हैं और चैनल को subscribe भी कर सकते हैं हो सके तो बेल आइकन प्रेस कर लिजी जादा जानकरी के लिए अब सुर्भी कर धन्यवाद पर नमस्कार्व